नमस्कार दोस्तों, मैं Manoj शुक्ला स्वागत करता हूं आप सभी का GAYATRI education classes में। जैसे कि आप सभी को पता है कि हम डेली करंट अफेयर पर रोज बात कर रहे हैं। हमने कल बात की थी 10 मार्च की, आज हम बात करेंगे 11 मार्च वाली, ठीक है। तो आपको दिख सकता है कि यहाँ पर करंट अफेयर, और दोस्तों देखो इसमें मैंने कुछ MCQs भी रखे हैं जो UPSC IAS के हिसाब से मैंने रखे हुए हैं। 5 सवाल रखूंगा, ज़्यादा नहीं, 5 सवाल ही रखने चाहिए, ठीक रहते हैं उतने, उससे ज़्यादा कुछ इंपॉर्टेंट होता भी नहीं एक दिन में, है ना, अगर UPSC की बात करें तो, ठीक है। और बाकी इसमें बैंकिंग अवेयरनेस भी है, GENERAL AWARENESS भी है, तो सारे जो सिर्फ इंपॉर्टेंट होंगे ना, मैंने सिर्फ उन्हीं को इकट्ठा किया है, मैंने बाकी सब कचरा इकट्ठा नहीं किया है। तो कल की पूरी न्यूज़ में से, कल के पूरे दिन में से जो आपके लिए खास था सिर्फ वही लेकर के आया हूँ, ठीक है। बात करेंगे इस पर। तो आप सबसे पहले देख सकते हो, सबसे पहली चीज़ जो किसी को भी पता होनी चाहिए कि बोध गया में महात्मा बुद्ध की लेटी हुई सबसे बड़ी प्रतिमा बन रही है भारत की। भारत की सबसे बड़ी प्रतिमा जो लेटे हुए बुद्ध की बन रही है वो बोधगया में बन रही है। एक बात और बता दूं मैं आपको कि ये 100 फीट लंबी है और 30 फुट ऐसे ऊंची है, मतलब 100 फीट उनके हाथ से लेकर के पैर तक का और ऐसे उनके सर तक की हाइट जो नापी जाएगी, मतलब नीचे से ऊपर की तरफ ऐसे नापोगे तो 30 फीट के करीब की आएगी, ठीक है। अब एक चीज़ और याद रखिए कि ऐसी सेम मूर्ति लेटी हुई ये तो बन रही है, लेकिन आपने किसी ने देखी भी होगी, तो आपने जो देखी थी वो कहाँ पर है? वो कुशीनगर में है, ठीक है, वो कुशीनगर में है। और कुशीनगर उत्तर प्रदेश में वो जगह है दोस्तों जहां पे भगवान बुद्ध को महान परिनिर्वाण प्राप्त हुआ था, ठीक है। तो एक चीज़ याद रखनी है। अब इसको मैं बता दूं आपको कि ये जो मूर्ति बनाई जा रही है ये बनाई जा रही है फाइबर के ग्लास से। इसको बनाने वाले कोलकाता के मूर्तिकार हैं, है ना, कोलकाता के मूर्तिकार हैं जो इसे बना रहे हैं, ठीक है। और बस यही इसमें इंपॉर्टेंट था, ठीक है। अब तो चलते हैं अगले करंट अफेयर में। अब देखिए कुछ जैसे कि नारी शक्ति पुरस्कार आपको पता है कि बहुत बटे हैं, तो आपको ये ध्यान रखना है कि अभी अभी राष्ट्रपति भवन में हमारे जो राष्ट्रपति हैं माननीय रामनाथ कोविंद जी, उन्होंने राष्ट्रपति भवन में नई दिल्ली में टोटल 29 महिलाओं को नारी शक्ति पुरस्कार दिया है, ठीक है। और ये आपको मालूम है कि ये नारी शक्ति पुरस्कार जो है हर साल दिया जाता है 8 मार्च को, क्योंकि 8 मार्च जो है ये अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस है, ठीक है। इसकी भी एक कहानी दोस्तों कि 8 मार्च को ही क्यों अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है, ठीक है। वो आपको मैं अभी बताऊंगा थोड़ी देर पहले। अमेरिका के न्यूयॉर्क की वो जगह जहां पर ये मामला हुआ था, जहां पर 15,000 से ज़्यादा महिलाएं मार्च करते हुए निकल गई थी अपने हक की मांग करने, वेतन की मांग करने, ठीक है। और भी बहुत सारी चीज़ें थी जिसके लिए 15,000, और उसी दिन से महिलाएं इकट्ठा होना शुरू हुई हैं, है ना, एकता बनी है। और ये यूएन ने घोषित किया 1977 में कि हम अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाएंगे। इस पर मैं बात करूंगा आपसे। हालांकि मामला ये जो शुरू हुआ था ये 1908 का है, जब 15,000 महिलाएं न्यूयॉर्क की सड़कों पर उतर गई थी अपनी मांग के लिए, अपने हक की लड़ाई के लिए, ठीक है। तो उसी दिन से हम मना रहे हैं और हर साल इसकी नई नई थीम रखी जाती है। इस बार की भी थीम की अभी बताऊंगा। और इसमें होता क्या है दोस्तों, देखिए इसमें क्या है, इसी दिन को नारी शक्ति पुरस्कार बढ़ता है। पहले तो आपको ये ध्यान रखना है, नारी शक्ति पुरस्कार दोस्तों जो कि आपको ये पता होना चाहिए कि पहले से स्त्री पुरस्कार कहते थे, है ना, पहले से स्त्री पुरस्कार कहते थे, बाद में इसका नाम जो है नारी शक्ति पुरस्कार पड़ा है। इसमें क्या होता है दोस्तों, दो लाख रुपए की राशि मिलती है और एक सर्टिफिकेट दिया जाता है। किनको दिया जाता है दोस्तों? उन महिलाओं ने जिन्होंने एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी काम किया है और जिनको हमें लगता है कि उनके सामने होने से और भी महिलाएं प्रेरित हो सकती हैं उनके कार्य से, ठीक है, क्योंकि उन्होंने तरह तरह के काम किए होंगे, अलग अलग क्षेत्र में काम किए होंगे, तो और बहुत हो सकता है इंकरेजमेंट वाले उत्साहपूर्वक काम किए हों जो कि और भी लोगों के लिए आइकन बन सकती हैं, कई लोग सीख सकते हैं, तो उसको ध्यान में रखते हुए ये अवार्ड दिए जाते हैं। क्योंकि आप इनके बारे में पढ़ोगे तो बच्चे पढ़ेंगे, बच्चे पढ़ेंगे तो समझेंगे अच्छा नारियाँ भी बढ़ती हैं, और आप इनके डेवलपमेंट और इनके भागीदारी को कोई कम नहीं आंक सकता है, ठीक है। अब तो उनतीस महिलाओं को मिला है दोस्तों। पहले इस पुरस्कार के बारे में पूरा बात कर लेते हैं। देखिए, नारी शक्ति पुरस्कार भारत में महिलाओं के लिए सर्वोच्च पुरस्कारों में से एक है, नागरिक सम्मान है, ये भी आपको ध्यान रखना है, है ना। ये कौन देता है? ये महिला और बाल विकास मंत्रालय द्वारा दिया जाता है। व्यक्तिगत महिलाओं या महिला सशक्तिकरण के लिए काम करने की संस्थाओं अथवा व्यक्तियों को वार्षिक तौर पर दिया जाता है, हर साल देते हैं, ठीक है। मंत्रालय याद रखेंगे, महिला और बाल विकास मंत्रालय, ठीक है। इनकी शुरुआत साल उन्नीस सौ निन्यानवे में हुई थी, ठीक है। देखिए, इसकी जो शुरुआत थी उन्नीस सौ निन्यानवे में थी, उस समय इसे स्त्री पुरस्कार कहते थे, स्त्री शक्ति पुरस्कार कहते थे, है ना। बाद में दो हज़ार पंद्रह में इसका नाम बदल दिया गया और क्या रख दिया गया है, नारी शक्ति। यहाँ पे दिख रहा होगा, लिखा है मैंने नारी शक्ति, ठीक है। चलिए अब आ जाते हैं अगले में। मैंने आपको बताया कि दो लाख रुपए की राशि मिलती है और एक सर्टिफिकेट प्रमाण पत्र दिया जाता है, ठीक है, क्योंकि इसमें पारंपरिक गैर पारंपरिक क्षेत्रों में महिलाओं के कौशल को बढ़ावा देने के लिए होता है, ग्रामीण महिलाओं को मूलभूत सुविधाएं प्रदान करने के लिए होता है, विज्ञान, प्रौद्योगिकी, खेल, कला, संस्कृति और पता नहीं कहाँ कहाँ क्षेत्रों में महिलाओं को बढ़ावा देने के लिए ये दिया जाता है, ठीक है। अब मेन मुद्दे पे आते हैं कि पुरस्कार कुल छः संस्थागत श्रेणियों में और दो व्यक्तिगत श्रेणियों में बटा हुआ है। ये जो छह संस्थागत श्रेणियां हैं ना, ये छह अलग-अलग पुरस्कार हैं और आप इन छह महिलाओं के जब नाम सुनोगे ना तो आपको समझ में आ जाएगा किसकी बात हो रही है, किसके नाम पे पुरस्कार बढ़ते हैं। तो जो छह संस्थागत पुरस्कार हैं नारी शक्ति पुरस्कार के, उसमें पहली नारी शक्ति पुरस्कार यानी नंबर वन जो है वो है अहिल्याबाई होलकर सम्मान, ठीक है। तो याद रखिएगा, आपने सुना है ना कि देवी अहिल्याबाई होलकर सम्मान मिला इनको, आप लोग कई लोग बनाते हैं, तो आपको अब आप ये पता करना है कि ये सब के सब किसके किसमें मिलते थे, ये सब आठ मार्च को दिए जाते हैं। अभी मैं कन्नगी सम्मान बताऊंगा आपको, रानी लक्ष्मीबाई सम्मान बताऊंगा, तो ये सब कब दिए जाते हैं दोस्तों? ये सब आठ मार्च की ही then है और ये सब के सब नारी शक्ति के अवार्ड है जो एक साथ मिलते हैं छह कैटेगरी में अलग अलग। तो पहला मिलता है अहिल्या, देवी अहिल्याबाई होलकर। आप सबको पता है कि ये मालवा शासिका थी अठारहवीं सदी, सदी, सदी में। और वहीं पर आप दूसरा देखो कन्नगी, आप ये कन्नगी नहीं भूल सकते, साउथ की बड़ी फेमस है कहानी शिलपद्दकारम, आपने अगर सुना हो तो उसमें कन्नगी थी, याद है ना, इनके पति को झूठे अपराध में लेकर के राजा ने, मतलब क्योंकि जो सोने उसके पत्नी के पास थे वही सेम सोने कन्नगी के पति के पास भी थे और वो उसको बेचने गए थे क्योंकि इनको अपना नया घर बार सब कुछ शुरू करना था, तो ये दूसरे राजा के राज्य में गए हुए थे, तो उनके सैनिक, अब उनके पत्नी के गहने गुम गए राजा के और ये बेचने गए थे उसी राज्य में, तो सैनिकों ने देखा कि इनके पास सोने के ये हैं वो हैं कंगन है, और वो रानी से मिलते हैं, तो ये ले गए थे वहाँ राजा के पास, तो राजा ने उसको मार दिया बिना जाने समझे, जो भी जैसा भी, बहुत देर हो गई, मतलब सैनिकों ने वहीं पर उसका झड़प शुरू कर दी थी, है ना। तो बस फिर कन्नगी गुस्सा आया, कन्नगी ने श्राप दे दिया था, तो इसीलिए कन्नगी जो है वेदों और शास्त्रों की ज्ञाता जो महिला होती है उसको कन्नगी सम्मान दिया जाता है। तो इसके बारे में कभी पढ़िएगा, है ना, भारत एक खोज में बहुत अच्छे से बताया गया है कन्नगी के बारे में, शिलापद्दकारम, है ना, तो उसको समझेंगे आप जा करके। अच्छा, तीसरा सम्मान जो मिलता है दोस्तों वो है माता जीजाबाई। इनके बारे में आप सबको पता होगा, महान मराठा शासक कौन, शिवाजी द ग्रेट, उनकी माँ है ये, ठीक है। तो अब क्या ही कहोगे, उनके लाल ऐसे हैं तो बनी बात है, लाल ऐसे तभी होते हैं जब माँ बहुत, समझ रहे हो ना, दमदार होती है, तभी बेटा बेटी जो भी होते हैं उनके वो दमदार होते हैं, समझ गए। तो सारा खेल माँ का है, जीजाबाई, आप देख सकते हो उनके पिता भी कम नहीं थे भैया। चौथा है दोस्तों, चौथा मिलता है रानी गायदिनलियू जेलियांग सम्मान, ठीक है, ये चौथा है दोस्तों। ये जो थी ये नागा महिला स्वतंत्रता सेनानी थी, ठीक है। पांचवा मिलता है रानी लक्ष्मीबाई सम्मान, इनके बारे में मैंने कुछ नहीं लिखा क्योंकि इनके बारे में सबको पता है, ठीक है। छठा पुरस्कार रानी रुद्रमा देवी के रूप में मिलता है दोस्तों, ये तेरहवीं शताब्दी में काकतीय वंश जो था उसकी महिला शासिका थी। तो ये छह वो महिला पुरस्कार हैं, याद रखिएगा, जिस भी महिलाओं या जिस भी संस्था को मिले होंगे याद रखिए उनको आठ मार्च को मिलता है, राष्ट्रपति देते हैं ये सारे सम्मान राष्ट्रपति के द्वारा, और ये सब के सब नारी शक्ति सम्मान होते हैं, ठीक है, सबके सब नारी शक्ति पुरस्कार है। अब मैं आपको बता देता हूं यहाँ पर, ठीक है, इसके बाद हम कुछ एमसीक्यूज करेंगे तो परेशान मत होइएगा, बने रहिएगा, क्योंकि एमसीक्यूज जो है मैं UPSC को ध्यान में रखते हुए ही पांच यूपी मैंने मुझे जो इंपॉर्टेंट लगे मैंने सिर्फ वही इकट्ठा किए। अब आपको उस ओकेजन के बारे में बता देता हूँ कि किस वजह से ये जो चीज़ ये आई थी। तो जैसा कि आप देख सकते हो कि यहाँ शुरू होता है उन्नीस सौ सतहत्तर की बात है, ये मतलब घोषित हुआ था। तो क्या हुआ था कि 1908 में एक आंदोलन हुआ था, ठीक है, न्यूयॉर्क शहर में, जहां सड़कों पर महिलाएं जुलूस, लंबा जुलूस निकला था, ठीक है, उनके उत्पीड़न और असमानता को लेकर के उन्होंने जुलूस निकाला था। पंद्रह हज़ार से बहुत अधिक महिलाएं उसमें इकट्ठा हुई थी। उन्होंने क्या किया था, जो उनके काम के घंटे थे, जो बेहतर वेतन थी और जो मतदान देने का अधिकार था, इस पर उन्होंने अपने हक की लड़ाई के लिए ये मार्च निकाला था, ठीक है। और साल 1909 में पहली बार अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस का आयोजन हुआ था, अंतर्राष्ट्रीय, क्योंकि पूरे विश्व की महिला एक हो गई थी उस समय, ठीक है। और 1975 में यूएन ने खुद मना दिया और 1977 में उसने कह दिया कि भाई अब से ये हमेशा मनाया जाएगा अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस, और हर साल इसकी एक थीम होगी। तो 2022 में इसकी जो थीम है वो दिख रहा है आपको, gender equality today for a sustainable tomorrow. Clear होगी बात दोस्तों? चलिए अब दोस्तों आता है एमसीक्यू। आपको यहाँ पर मैं बता दूं कि आपको आंसर देना है इसका, ठीक है। भाखड़ा ब्यास प्रबंधन विधेयक, यानी अब ये देखो, ये आपने सुना होगा। अब जब मैं ऐसी ये डिफिकल्ट बातें करने लगूँ ना, समझ जाना कि ये UPSC का, UPSC को मतलब नहीं यूक्रेन और रशिया के उस तरह के जो हाईलाइटेड क्वेश्चंस हैं, आप वो भी देखिए जो बहुत इंपॉर्टेंट है। ये बहुत ही कागजी मा, का, मतलब समझ जाए मामले हैं। जैसे कि यहाँ पर पूछा गया है कि भाखड़ा ब्यास प्रबंधन विधेयक के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। अब क्या होता है भाखड़ा ब्यास प्रबंधक प्रबंधन विधेयक, ठीक है। तो ये दो पॉइंट दिए हुए हैं, इनको आपको चेक करना और बताना है इनमें से कौन से सही है, पहला, दूसरा, दोनों या दोनों गलत है, ठीक है। तो पहला है हमारा बी एम बी, यानी इसको बोलते हैं शॉर्ट में, ठीक है, बी बी एम बी है ना, भाखड़ा ब्यास प्रबंधन यानी कि मैनेजमेंट विधेयक, ठीक है, समझ गए होंगे आप। तो ये क्या, ये अंतरराज्यीय नदी जल विवाद अधिनियम 1956 के तहत गठित एक सांविधिक निकाय है। क्या ऐसा है कि मतलब ये जो चीज़ है, ये विधेयक मतलब इस अधिनियम के तहत गठित है? दूसरा कि बीबीएमबी जो है पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, हिमाचल सब देख रहे हो ना, उत्तर पश्चिमी और उत्तर के जो हमारे राज्य उनकी बात हो रही है। पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, हिमाचल प्रदेश, दिल्ली और चंडीगढ़ को पानी और बिजली की आपूर्ति को नियंत्रित करता है। अब आपको ये बताना है कि भाखड़ा ब्यास, भाखड़ा नंगल डैम से हालांकि पानी और बिजली तो हम कह सकते हैं, तो बिल्कुल सही सोच रहे हो दोस्तों आप, इसका सिर्फ आंसर दूसरा है। पहले वाले में सबको डाउट है कि ऐसा है कि नहीं, तो याद रखिए पहला वाला बिल्कुल पॉइंट गलत है। ये पंजाब पुनर्गठन जो विधेयक है उसके हिसाब से ही बना, अधिनियम जो है, है ना 1956 उसके हिसाब से बना है, तो पहला वाला गलत है और सिर्फ दूसरा सही है कि वाकई में ये इन राज्यों में आपूर्ति करता है बिजली पानी की और उसको कंट्रोल भी करता है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए बी ऑप्शन सिर्फ सही वही था, पहला वाला गलत था। तो किसने बनाया? B M B B M B जो है पंजाब पुनर्गठन अधिनियम उन्नीस सौ छियासठ के तहत गठित एक संवैधानिक निकाय है, ना कि ये अंतर्राज्यीय नदी जल विवाद अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन के तहत गठित निकाय है। ठीक है, ऊपर वाला गलत है, इस अधिनियम के तहत नहीं है, ये जो है ये पुनर् पंजाब पुनर्गठन अधिनियम उन्नीस सौ छियासठ के तहत है। क्लियर हो गई बात दोस्तों? चलिए, ये था एक एमसीक्यू। दूसरा है हमारे पास दोस्तों कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। अभी याद रखिए, अभी करंट अफेयर और भी शेष बचे हैं, लेकिन मैंने बीच में एमसीक्यू ले लिए हैं क्योंकि ये भी जरूरी है और फिर जो करंट अफेयर है उसको कंटिन्यू करेंगे, है ना। पूरा बताऊंगा, अभी तो बैंकिंग अवेयरनेस सब कुछ बचा हुआ है जो आजकल का है। निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। देखिए, एक है ब्लू हाइड्रोजन और एक है ग्रे हाइड्रोजन। हाइड्रोजन सभी जानते हो दोस्तों, आज मतलब फ्यूचर फ्यूल कहते हैं उसे, है ना, भविष्य का ईंधन। तो ब्लू हाइड्रोजन, अब ये भी कलर वाइज हो गया है, ब्लू और ग्रे। तो ये कह रहे हैं कि ब्लू हाइड्रोजन जो है, ब्लू हाइड्रोजन में महासागर स्रोतों से हाइड्रोजन का उत्पादन शामिल है, है ना। महासागर स्रोतों से हाइड्रोजन का उत्पादन जो है शामिल है, मतलब महासागर के स्रोत से हम निकाल रहे हैं इसे। दूसरा ग्रे हाइड्रोजन जो है, मैं कोयले को गैस में परिवर्तित कर देते हैं पहले, हाइड्रोजन का उत्पादन शामिल है, मतलब कोयले को गैस में परिवर्त, प, प, क्या कहते हैं, ट्रांसफॉर्म करो और फिर हाइड्रोजन का प्रोडक्शन करो, क्या ऐसा है? तो आपको बताना कौन से कथन सही है कौन से नहीं है। ठीक है, तो ठीक है, कोई बात नहीं, अब इसका आंसर डी है, है ना। अगली बार मैं टाइमर लगाऊंगा, ठीक है, अभी तो जाने देते। तो याद रखिए दोस्तों, इसका आंसर डी है, कोई भी नहीं, दोनों के दोनों गलत है, है ना। आपके सामने यहाँ पे एक्सप्लेनेशन है, पहला ब्लू हाइड्रोजन, दूसरा ग्रे हाइड्रोजन। ब्लू हाइड्रोजन दोस्तों कब बनता है? हाइड्रोजन मतलब एच टू की बात हो रही है, एक से नहीं दो से बात होती है, है ना, टू मोल। अब देखिए इसमें क्या है, हाइड्रोजन पहले देखो ब्लू हाइड्रोजन कैसे बनता है, जब आप कोई भी हाइड्रोकार्बन से हाइड्रोजन खींच रहे हो ना, है ना, लिखा है ना, हाइड्रोजन को हाइड्रोकार्बन से उत्पादित करना किया जाता है, साथ ही इससे होने वाले उत्सर्जन को संग्रहित। अब देखो जब आप ऐसा करोगे तो कुछ ना कुछ कार्बन डाइऑक्साइड तो निकलेगी, हाइड्रोकार्बन से जब हाइड्रोजन निकालोगे तो कार्बन डाइऑक्साइड तो निकलेगी, तो कार्बन डाइऑक्साइड को संग्रहित किया जाता है, तो अच्छा खासा संग्रहित कर लिया जाता है, लेकिन फिर भी कुछ ना कुछ जो है जैसे 10 से 20% उत्सर्जन हो ही जाता है, बाहर निकल ही जाता है। ठीक है, तो समझ गए ना? कहने का मतलब ये दोस्तों कि जब आप हाइड्रोकार्बन से हाइड्रोजन निकालते हो ना तो वो ब्लू हाइड्रोजन है। और जब आप कोई भी फॉसिल फ्यूल को कार्बन डाइऑक्साइड जो गैस होती है ना, कार्बन डाइऑक्साइड गैस, अगर आपने कोई भी फॉसिल फ्यूल लिया, जैसे कोयला लिया, कोयले को अगर आप कार्बन डाइऑक्साइड के साथ जलाओगे, मतलब दोनों को लिया और जला दोगे, तब जो हाइड्रोजन निकलेगी ना वो ग्रे हाइड्रोजन होती है। फिर से रिपीट कर रहा हूँ, जब हम कोई फॉसिल फ्यूल को कार्बन डाइऑक्साइड गैस के साथ जलाते हैं तो हमें मिलता है ग्रे हाइड्रोजन। और जब हम कोई भी हाइड्रोकार्बन उठा लें, कोई भी हाइड्रोकार्बन हो जाए, उससे जब हम कोई हाइड्रोजन निकालते हैं तो वो होता है ब्लू हाइड्रोजन। समझ गए आप सभी के सभी? तो ठीक है, तो इसमें यहाँ पर ये कहीं पर भी ऐसी कोई बात नहीं, एक तो महासागर से निकाल रहा था, महासागर कहाँ से आ गया, दूसरा कोयले को गैस में परिवर्तन नहीं, इसमें कोयले को ट्रांसफॉर्म कर रहा है, हमने ऐसा नहीं कहा है, कोयला एक फॉसिल फ्यूल है, जीवाश्म ईंधन। इस ये कब बनेगा? जब आप कोयले के साथ कार्बन डाइऑक्साइड को रखो और दोनों को जला दो, तब ये बनेगा। ठीक है दोस्तों, समझ गया ना? समझ गया हो, है ना? नहीं समझो तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। देखो मतलब आपको क्या करना है, जो कोयला है आपका, ठीक है, ये ले लिया आपने कोल और साथ में क्या कर दिया, प्लस में कोल के साथ आपने लगा दिया सी ओ टू, ठीक है, और अब इसको दे दो भैया आग, यानी कि फायर। अब फायर जाएगी तो ओ टू भी जाएगी, आपको पता ही है, फायर तो ओ टू के उसमें होता ही है, ओ टू उसमें है ही पहले से। अब जो हाइड्रोजन कुछ तो निकलेगी ही निकलेगी, है ना, कोल में भी कुछ ना कुछ हाइड्रोजन होगी, तो इसे कहते हैं ग्रे हाइड्रोजन। समझ गए आप सभी? ये निकलेगा ग्रे, इसका ध्यान रखेंगे। चलिए, ये केमिस्ट्री है थोड़ी सी, पर ये आ सकती है। देखिए UPSC के हिसाब से मैंने क्वेश्चन रखे थे, मैंने आपको पहले बताया, ठीक है। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें, वहाँ पे ऐसे क्वेश्चन आते हैं, आप सभी जानते हैं दोस्तों, तो क्वालिटी मैंने मेंटेन की है, ऐसा कुछ भी नहीं कुछ भी उठा दिया, ये रखना ही रखना है। क्वेश्चन जिस दिन नहीं होंगे मुझे लगा इंपॉर्टेंट नहीं तो मैं उस दिन रखूंगा ही नहीं, ठीक है, जबरन मुझे नहीं रखने हैं, मुझे लगा इसलिए मैंने रखा। देखो कल वाले में रखा ही नहीं था मैंने, आज मुझे इंपॉर्टेंट लगा तो मैंने रख दिया उसे, ठीक है। अब निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है, आपको बताना है कि global gender gap report UNDP द्वारा प्रकाशित होता है, यानी क्या global gender gap report UNDP निकालता है, और जो लिंग असमानता रिपोर्ट है उसे विश्व आर्थिक मंच यानी कि WEF world economic forum प्रकाशित करता है। तो बताना है कौन सा सही है, केवल एक यानी पहला कि हाँ भाई इसको ग्लोबल जेंडर गैप को यूएनडीपी निकालता है और लिंग असमानता है ना जो है उसे विश्व आर्थिक मंच निकालता है। तो बताइए इनमें केवल एक, दो या दोनों सही है, दोनों गलत हैं? याद रखिए दोस्तों ये दोनों गलत हैं, हालांकि इसमें थोड़ा सा मिसमैच हुआ है। मिसमैच आपको मैं बता देता हूँ क्या हुआ है, देखिए ध्यान से, मैंने हल्का सा क्वेश्चन बनाया। ये जो ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट है ये यूएनडीपी नहीं निकालता, इसको नीचे वाला यानी कि विश्व आर्थिक मंच निकालता है, ठीक है, याद रखेंगे। और ये जो है ना आपका लिंग असमानता रिपोर्ट, इसको विश्व आर्थिक मंच नहीं निकालता, इसको यूएनडीपी निकालता है, ठीक है। तो हरे से हरे, लाल से लाल, याद समझ गए। तो इसका आंसर कौन सा है? कोई नहीं, दोनों गलत लिखे, मैंने मिसमैच कर दिया। याद रखेंगे ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट विश्व आर्थिक मंच निकालेगा और लिंग असमानता रिपोर्ट यूएनडीपी निकालेगा। चलिए साहब बहुत बढ़िया, आगे बढ़ेंगे।
<clears throat> ठीक है, तो ये देखिए मैंने लिखा भी है यहाँ पर, तो इसका आंसर डी है। फोर्थ क्वेश्चन दोस्तों, इसके बाद लास्ट बचेगा, निम्नलिखित में से किसे दूर संचार विवाद, है ना, ये आप सबको पता होगा, ये दूरसंचार विवाद निपटान एवं अपीलीय न्याय न्यायाधिकरण है, तो इसका किसे जो है अध्यक्ष बनाया गया है, आपको ये बताना है नया अध्यक्ष कौन बना है, जस्टिस रभा प्रभाकर, ये ये ये, तो याद रखिए इसका सही आंसर है दोस्तों डी वाला, यानी कि जस्टिस डी एन पटेल। आपको मालूम है ना कि जो दिल्ली का हाई कोर्ट है वहाँ के ये मुख्य न्यायाधीश हैं, इन्हें ही बनाया गया दोस्तों। अब आप देख सकते हैं कि दूरसंचार विवाद निपटान एवं अपीलीय न्यायाधीश, मतलब होता है क्या, जो दूरसंचार जो आ, काम करने वाले लोग हैं, है ना, यहाँ पे एक्सप्लेनेशन में थोड़ा सा दिखा दूं आपको। देखिए किसके बीच में है ये, ये जो है ये आ, की स्थापना दूरसंचार ऑपरेटर जो होते हैं, जैसे ऑपरेटर जो है ना दूरसंचार के टेलीकॉम को जो आपको सेवाएं दे रहे हैं, डीटीएच लगा हुआ है आपके घर में, जो भी लगा हुआ है, है ना, दूरदर्शन वगैरह जो भी आता है वो हो गए, और उपभोक्ता हो गए जो कि फीस देते हैं महीने भर की, तो उनके बीच में कहीं कोई लड़ाई ना हो, शिकायत कोई है, कोई आपसी है चीज़ें हैं, तो उसके लिए ये चीज़ बनी हुई है, समझ गए। और याद रखिए कि इसका चुनने के लिए, इसका अध्यक्ष बनने के लिए, उस व्यक्ति के पास इस ट्रिब्यूनल का अध्यक्ष बनने के लिए या तो सु, सुप्रीम कोर्ट में न्यायाधीश बनने की एलिजिबिलिटी जब होगी तब बन सकता है, या तो फिर किसी भी हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश होने की एलिजिबिलिटी जब होगी तब ऐसा हो सकता है। मतलब इसके जब वो बनने के पात्र होगा तभी वो इस न्यायालय, इस ट्रिब्यूनल का अध्यक्ष बना बन सकता है। समझ गए दोस्तों, तो याद रखेंगे पटेल साहब को भी इंपॉर्टेंट था। निम्नलिखित में से किस संगठन द्वारा सागर परिक्रमा, वेरी इंपॉर्टेंट, सागर परिक्रमा की बात करी है कि भाई कार्यक्रम शुरुआत हुई है, किसके तहत हुई है, तो ये याद रखना है आपको, कृषि किसान कल्याण मंत्रालय, मत्स्य पालन या सागर विकास या पृथ्वी विज्ञान। तो इसका सही आंसर है बी वाला, यानी केंद्रीय मत्स्य पालन विभाग जो है ने ये कार्यक्रम शुरू किया है। ठीक है, बाकी एक्सप्लेनेशन मैं यहाँ पे आपको दे देता हूँ, आप समझ जाएंगे बीस का आंसर, जैसे कि मैंने बताया। देखिए दोस्तों, भारत के तटीय राज्यों की अर्थव्यवस्था, आपको मालूम है तट हमारा पचहत्तर सौ किलोमीटर का टोटल जो हमारा तट है, ठीक है, उसकी सुरक्षा बनती है, उसकी आर्थिक मछुआरों की ज़िंदगी प्रभावित होती है, सब कुछ होता है, तो उनकी आजीविका बनी रहे, उनका सब कुछ सही हो तो। और दूसरी बात सुरक्षा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वहीं से तो सुरक्षा भी है हमारी, तो उसमें हमारे भारतीय तटरक्षक भी आते हैं, ठीक है, जैसे वैकेंसी भी निकली हुई है, भरना उसको ज़रूर। वैकेंसी की जितनी भी जानकारी आपको चाहिए ना, तो आपको जाना Discussion WITH Manoj. मैं रोज़ नोटिफिकेशन, कोई भी नोटिस आ जाए, बिल्कुल ट्रू जानकारी, मैं खुद उसको चार बार जांच लेता हूँ, तभी मैं उसके बारे में बताता हूँ आपको। ठीक है दोस्तों, अब चाहे सरकार में एक पोस्ट खुले, चाहे एक से ज़्यादा पोस्ट खुले, मुझे मतलब नहीं है। मुझे अगर नोटिफिकेशन दिखा कि सरकार ने कोई पोस्ट खुली है तो मैं उसे बिल्कुल वहाँ पर बताता हूँ। कई लोग उसका फ़ायदा उठा रहे हैं, आप भी जाइए उस चैनल से जुड़िए, क्योंकि वहाँ पर बिल्कुल है ना। और दोस्तों देखिए इंपॉर्टेंट क्या है, ये मत सोचिए कि सर आप एक पोस्ट की जानकारी दे रहे हो, सौ पोस्ट की दे रहे हो। अरे तुम एक तो ये मिथ से आप बहुत परेशान हैं इस दुनिया में, मिथ से, भारत में खासतौर पे। आपको लगता है कि रेलवे ही एक भर्ती मात्र है जहाँ पे, मतलब आपको आसान भाषा में कहूँ तो जहाँ अगर बल्क में वैकेंसी दिख रही नहीं है, बल्क में जहाँ वैकेंसी दिखेगी आपको लगता है बस यही मेरा सिलेक्शन हो सकता है। आप क्या, क्या हो क्या गया है इस सोसाइटी को भयंकर तरीके से, खासतौर पे बच्चे भटके हुए क्यों हैं इतना।
देखिए, ये ऐसा कतई नहीं होता कि कहीं पर भी लाखों वैकेंसी खोल दूंगा तभी जाकर के आपको एक सीट मिलेगी। भाई आप एक आदमी हो ना, आप लाखों सीट पे तो नहीं बैठ जाओगे ना, आप एक लाख छोड़ो आप डेढ़ सीट पे नहीं बैठ सकते हो, आपको एक ही सीट मिलेगी। तो फिर क्यों ऐसा मान लेना, क्योंकि कई लोग आप में से ऐसे होंगे जो एक पोस्ट सुन के भरते भी नहीं, ठीक है ना, बिल्कुल नहीं भरेंगे। तो आपको ये सब नहीं सोचना, आपको ये देखना है कि क्या आप वो एलिजिबिलिटी पूरी करते हो, एक्सपीरियंस नॉन एक्सपीरियंस जैसा भी है सब उसमें बताता हूँ। किसी भी सरकारी महकमे की कोई भी जानकारी हो सब उसमें दे देता हूँ, कहाँ वैकेंसी खुली है, तो आप उसको जाइए देखिए, है ना। हो हल्ला नहीं करता हूँ, बिल्कुल छोटे छोटे वीडियो, नोटिफिकेशन की पूरी जानकारी देता हूँ। तो लंबे वीडियो देखेंगे ना आपको, वो सिर्फ वही है जहाँ पर मुझे लगता है कि पूरी जानकारी आपके पास होनी चाहिए, चाहे वो मेडिकल से रिलेटेड हो, फिजिकल से रिलेटेड हो, चाहे कोई भी जानकारी हो, पोस्ट से रिलेटेड, फिर चाहे कैटेगरी, कैटेगरी वाइज हो, डॉक्यूमेंट्स कुछ हो, है ना, या आपके पर्सनल डॉक्यूमेंट्स कुछ लग रहे हो, अदर स्टेट वाले भर सकते हैं नहीं भर सकते हैं, एक एक बात का सॉल्यूशन उसमें दे देता हूँ मैं हर वैकेंसी का। तो Discussion WITH Manoj को सब्सक्राइब और जो है बेल आइकन प्रेस करना ताकि आपको जानकारी मिले। चलिए ठीक है, हाल ही मैंने अभी तटरक्षक और बहुत सारे, अभी आपने देखा होगा बी एच एल झांसी, उसमें जो पोस्ट निकली हुई आई टी आई की और ग्रेजुएशन की दोनों मैंने बताई हुई है, आपने वो वीडियो देखा कि नहीं देखा पता नहीं है, ठीक है। अब ग्रेजुएशन मतलब सिर्फ ग्रेजुएशन बोला गया है, अगर आपने ग्रेजुएशन डिप्लोमा किया है तो जाके उसे भरिए। आपको मालूम है उन्होंने नोटिफिकेशन में ये तक लिख दिया कि हम जो है अब पोस्ट में यूपी वालों को, अ, कहने का मतलब तवज्जो देंगे, प्रेफरेंस देंगे। अब ऐसा क्यों लिखा, ये क्यों लिखा, ये तो गलत बात हो गई, ऐसा कभी नहीं लिखा था उन्होंने, इस बार पहली बार लिखा उन्होंने। पिछली बार जब उन्होंने ये एग्जाम कराए थे आईटीआई लेवल पे और इंजीनियरिंग और डिप्लोमा के लेवल पे, तो हुआ क्या था कि जो हमारे मध्य प्रदेश, गुजरात, राजस्थान या अदर स्टेट के जो लोग थे, ये आए और भरे तो गए, फॉर्म तो भर दिया। जब सिलेक्शन हो गया, ट्रेनिंग, जब ट्रेनिंग की बारी है, एक तो पहली बात इसमें रिटर्न एग्जाम है नहीं, आपका सिर्फ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, डॉक्यूमेंट्स को देख करके मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी, तो इसका फायदा उठाओ ना। जहाँ पेपर नहीं है वहाँ तुम जा नहीं रहे हो, क्योंकि तुम्हें लगता है अरे अरे घर पर रहना है, कहाँ कौन जाए, ये सब क्या है। जब नौकरी करनी है तो फिर पूरी तरीके से करो ना उसको, ये सब मत सोचा करो फिर, ठीक है। आगे बढ़ो, पीछे मत जाओ, दुनिया वैसे भी आपको पीछे खींचने वाले दस लोग मिल ही जाएंगे, अबे कहाँ जा रहा है वो दुनिया, ऐसा नहीं होता दोस्तों। अगर करनी है तो फिर करिए, खुल के करिए उसको, ठीक है। तो फिर ये मत देखिए कि एक है कि लाख है, और ये मान लीजिए कि आप इकलौते इंसान हैं इस दुनिया में, तो एक लौती सीट ही आपको चाहिए, तो इसलिए नंबर ऑफ वैकेंसीज देख करके मत बढ़िए, भीड़ नहीं हो आप, है ना, भीड़ से हटो, इंसान बनाया भगवान ने आपको, थोड़ा सा बढ़िए, दिमाग का डेवलपमेंट करिए। साधु संतों को सुनने से आप आगे नहीं बढ़ जाएंगे, ये रियलिटी जो मैं बता रहा हूँ इसको समझने से आप आगे बढ़ पाएंगे, ठीक है। ये रियलिटी मानना कि मैं अकेला एक आदमी हूँ, एक पोस्ट के लिए हूँ, तब जाकर के आप वो सब चीज़ें भर पाएंगे। क्लियर होगी बात मेरी, है ना। तो थोड़ा सा आगे बढ़िए दोस्तों, बहुत सारी वैकेंसीज है, अनएम्प्लॉयमेंट तो हम लोग ही क्रिएट कर देते हैं, हमें लगता है वो एक क्यों भरे, नहीं, अब आपका ध्यान सिर्फ एसएससी एसएससी एसएससी, तो यूट्यूबर्स भी यही करते रहते हैं, एसएससी एसएससी एसएससी, जहां पब्लिक जाएगी वहीं तो हवा फैलेगा ना। आजकल यूट्यूबर्स भी मीडिया ही तो हो गया है, स्टूडेंट्स के लिए मीडिया ही है वो, ठीक है। अब आप समझ गए हो मेरी बात, ठीक है। तो आप ध्यान रखें जो मैं आपसे कह रहा था कि सारे मिथ हटा करके नौकरी मतलब नौकरी, फिर चाहे जैसी, ठीक है। मतलब सरकारी महकमा, तो मैं सिर्फ उसमें सरकारी महकमे की ही जानकारियाँ देता हूँ, उसको जा करके देखें, है ना, अच्छे समझें इस बात को जो मैंने आपको समझाने की कोशिश की, पीछे ना जाएं आगे जाएं।
सागर परिक्रमा की हम बात कर रहे थे तो आपको मालूम है इसको कई सारे लोग मिलकर कर रहे हैं इस कार्यक्रम को। आयोजन जो है मत्स्य पालन विभाग ने मिला, राष्ट्रीय मत्स्य विकास बोर्ड हो गया, भारतीय तटरक्षक बल हो गया, भारतीय मत्स्य सर्वेक्षण हो गया, गुजरात समुद्री बोर्ड और मछुआरों के प्रतिनिधियों द्वारा संयुक्त रूप से किया गया है ये, ठीक है। इसमें सब शामिल। इसके तहत होना क्या है, पूर्व निर्धारित जो समुद्री मार्ग है उसमें नेविगेशन करेंगे। देखो अब हमारी सिक्योरिटी कैसे बनेगी, अगर उसमें से हमारे एक बार अगर हम भ्रमण कर लें, हमारे कोई मंत्री या कोई बड़े चीफ मिनिस्टर उस पूरे पचहत्तर सौ किलोमीटर एक अगर हम कॉरिडोर बना देंगे, जोड़ देंगे उसे, और उसमें ऐसे सफ़र पूरा कर लोगे आप कोने कोने में, तो बनी बात सिक्योरिटी लगेगी, और जब सिक्योरिटी लगेगी तो होगी तटरक्षक की सेवा। समझ गए आप इस तरह से? तो जैसे कसाब लोग घुस के आए थे ना, फिर ऐसा नहीं हो पाएगा कोई भी एक एंड खुला हुआ है तो घुस गए ऐसे करके, तो वो पूरा एक कॉरिडोर बनाने की बात कह रहे हैं इसमें, ठीक है। चलिए साहब, अब दोस्तों आ जाते हैं वापस अपने करंट अफेयर में, ठीक है। एक बार मैं टेक्निकल टीम से कहूँगा कि वो ये देख ले कि क्या मैं प्रॉपर दिख रहा हूँ इसमें, ठीक है। टेक्निकल टीम ने हाँ बोल दिया हमारी, ठीक है। अब देखिए भाई, भाई दक्षिण कोरिया में नए राष्ट्रपति चुने गए हैं, क्या नाम है इनका, बहुत खतरनाक नाम सुनना ध्यान से, युंग सुक इयोल, ठीक है। ये दक्षिण कोरिया के नए राष्ट्रपति बने हैं, ठीक है। इसमें ज़्यादा आपको जानने की जरूरत नहीं, बस नाम याद रख लीजिएगा, युंग सुक इयोल, ठीक है। बाकी कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है इसमें। दूसरा भैया, छः बार की वर्ल्ड चैंपियन हमारी मैरी कॉम, आप देख सकते हैं ये छः बार की विश्व मुक्केबाज चैंपियन है और कांस्य पदक विजेता है किसमें, ओलंपिक में, याद रखना कांस्य पदक ब्रॉन्ज मेडल मिला था इन्हें। तो इन्हें एम्बेसडर, ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। किसने बनाया है, ल्यूपिन लिमिटेड ने। ल्यूपिन लिमिटेड का एक कार्यक्रम चल रहा है शक्ति, है ना, शक्ति, शक्ति पहल, उसका ब्रांड एम्बेसडर बना दिया है इनको, ठीक है। क्या होगा इस शक्ति पहल में, ल्यूपिन से क्या होगा इसमें दोस्तों, ये मतलब हार्ट महिलाओं के लिए है मेन, कि उनको हार्ट प्रॉब्लम की जानकारी अगर है तो वो देना, मतलब एक तरह से जागरूक करना, हार्ट प्रॉब्लम की समस्याओं के को लेकर के जागरूक करना, सूचना देना, वीडियो के माध्यम से उनको साझा करना, उनको शेयर करना, समझ गए आप सभी। तो ये मुख्य रोग है हृदय रोगों के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए, ठीक है। तो ल्यूपिन का याद रखेंगे भाई। ये 24 साल के इस बंदे का नाम आपको याद रखना है, फोटो इसलिए मैंने लगाई चेस के साथ, अब आप समझ गए होंगे। ये भैया 24 साल की उम्र में ग्रैंड मास्टर बना, ठीक है, और भारत का ये इकतालीसवां ग्रैंड मास्टर है और 2015 में ही इसने ग्रैंड मास्टर का खिताब जीता था। इसका नाम है एस एल नारायण, है ना, नारायणन, एस एल नारायणन, समझ गए। तो अभी ये क्यों न्यूज़ में आया है, देखिए इसलिए नहीं बताया क्योंकि ये भी ये कुछ जीत लिया तो आपसे पूछा जाएगा, पर क्योंकि जहाँ पर GENERAL AWARENESS आती है जैसे कि बैंकिंग वगैरह में, तो वहाँ पर यही पूछा जाता है कि अभी ये कितना, वहाँ पर थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है। तो आपको इसीलिए मैंने ये रखा, क्योंकि मैंने कहा था ना बैंकिंग अवेयरनेस और इंश्योरेंस सबको ध्यान में रख करके मैंने वीडियो बनाया, MCQs भी बनाया, सब कुछ बनाया, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, एस एल नारायणन ने ग्रैंड स्कॉची कैटोलिका ओपन शतरंज टूर्नामेंट जीत लिया है। और मेन क्या था, नाम याद रखना है और ये थोड़ा सा याद रखना, ये GENERAL AWARENESS वाले ज़्यादा याद रखेंगे, बैंकिंग की जो दे रहे हैं, ठीक है। कि गैंडी स्कॉच है ना, ग्रैंडी स्कॉच कैटोलिका ओपन शतरंज टूर्नामेंट, ठीक है। तो ये जीत लिया भाई 24 साल के लड़के ने, है ना, ग्रैंड मास्टर, इकतालीसवां ग्रैंड मास्टर है, मुख्य ही है। अगला दोस्तों भाई नीट, नीट ने अभी अभी ये आपने कल ही अगर सुन लिया हो न्यूज़ तो अच्छी बात है, नहीं सुना तो मैं बताता हूँ, नीट ने जो अपर एज है उसको हटा दिया है, ठीक है। पहले जो जनरल कैटेगरी वाले जो ये एग्जाम होता था नीट का, इसमें जनरल कैटेगरी के लिए जो उम्र थी वो थी 25 साल और जो बाकी आरक्षित वर्ग थे उनके लिए थी 30 साल मैक्सिमम, ठीक है। मतलब ये लिमिट थी, मतलब अगर कोई 25 साल का लड़का है और वो नीट का एग्जाम देना चाहे तो ये दे सकता है, और जहां वो 26 का हो गया वो नहीं दे पाएगा। तो समझ गया ना। तो इस चीज़ से कि नीट को पूरा हटा दिया गया, अपर एज उससे हटा दी गई है। अब आप कितने भी एज के हों आप उसे भर सकते हैं, है ना, ये आपको ध्यान रखना है। तो ये छोटी सी चीज़ याद रखना। चलिए भाई, कर्नाटक सरकार महिलाओं के लिए, अब ये ये जो चीज़ है ना, ये सोलर के लिए, ये तो खैर कर्नाटक सरकार ने जो है महिलाओं को पाँच लाख रोजगार देने की बात कही है, ठीक है। तो इसलिए उन्होंने एक कार्यक्रम चलाया वुमेन एट वर्क। तो आपसे ये पूछा जा सकता है कि वुमेन एट वर्क कहाँ, किस राज्य का प्रोग्राम है, तो आपको याद रखना है ये कर्नाटक का प्रोग्राम है। और इसके तहत इसमें हो क्या रहा है, पाँच लाख महिलाओं को नौकरियाँ देनी है और वो भी दो हज़ार छब्बीस तक। रिपीट कर रहा हूँ, कर्नाटक सरकार का ये कार्यक्रम है जिसका नाम है वुमेन एट वर्क, ठीक है। और इसके तहत पाँच लाख महिलाओं को नौकरियां देना है उन्हें और 2026 तक देना है, ये आपने देख लिया यहाँ पे, ठीक है। और बस इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है, क्लियर हो गई बात। चलिए भाई, अब भैया आता है, ये है दोस्तों आदित्य बिरला सन की जो उनकी लाइफ इंश्योरेंस वाली जो कंपनी है, जीवन बीमा वाली, उसका नाम ही है, आप देख सकते हैं Birla Sun Life mutual fund, है ना। तो लाइफ है ना, दिख रहा होगा आपको। तो ये बिरला कैपिटल लिमिटेड की जीवन बीमा सहायक company Aditya Birla Sun Life insurance, ये जो सन लाइफ इंश्योरेंस है, तथा Bharat cooperative bank Mumbai limited ने अपनी बैंक इंश्योरेंस साझेदारी की घोषणा कर दी है। अब ये देखिए दो बैंक आखिर आपस में मिलते क्यों हैं, मैं आपको बताता हूँ। क्या होता है कि जब हमें बहुत सारे हमारे कस्टमर्स हैं तो हमें उनसे डील करना है, ठीक है। हम चाहते हैं हमारा कोई जो प्रोग्राम है वो सबके पास पहुंच जाए, तो उस प्रोग्राम को पहुंचने के लिए एक आदमी काफ़ी नहीं होता है, ठीक है। और अगर उस प्रोग्राम में कोई दूसरी कंपनी बहुत माहिर है तो उसके साथ क्यों ना कोलैबोरेट कर लिया जाए, समझ गए। तो यही बात है। तो ये कोलैबोरेशन इसीलिए हो रहा है ताकि जो पाँच लाख इनके ग्राहक हैं, ठीक है ना, पाँच लाख जो ग्राहक हैं उनका इंश्योरेंस किया जा सके, और साथ में ही जो जीवन बीमा समाधान है उनके बारे में तो बात होगी जब दो चीज़ें आपस में मिलेंगी तो। ठीक, मेन मुद्दा क्या है आपको ये ध्यान रखना है कि Aditya Birla Sun Life insurance Bharat cooperative bank ANC ने साझेदारी कर ली, इनके बीच में समझौता हो गया, ठीक है। जो बैंकिंग अवेयरनेस वाले हैं वो याद रखेंगे, फिर से बोल रहा हूँ, Aditya Birla Sun Life insurance जो है अभी साझेदारी यानी पार्टनरशिप हो गई है भारत कोऑपरेटिव बैंक उसके साथ, ठीक है। फिर मैं बैंकिंग अवेयरनेस का अलग से वीडियो बना दूंगा जिसमें ये भी रहेगा, जो मंथली बनाता हूँ मैं वो आपके लिए अलग से आएगा, ठीक है। अब दोस्तों ये सबसे इंपॉर्टेंट है, ये कनेक्टिविटी है, ठीक है। जो व्यापार, व्यापार देखिए तभी बढ़ता है जब कनेक्टिविटी होती है, और हम बात कर रहे हैं अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर। तो आपको मालूम है कि ये जो चल रहा था बहुत लंबे समय से, क्या बी बी I N, पता है ना क्या ये, बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, नेपाल, है ना। और क्या ये मोटर व्हीकल समझौता, एग्रीमेंट, ठीक है। तो ये बहुत लंबे समय से चल रहा था, तो इसमें जो है तीन ने तो पार कर दिया, साइन कर दिए हैं, है ना, मतलब आपस में इनके यहाँ पे आदान प्रदान होगा सामानों का, जो उधर से इधर आ रहा है, उधर से उधर जा रहा है। तो आप देख रहे हैं ना, भारत बांग्लादेश ये सब हमारे पड़ोसी हैं, है ना, भूटान भी है, लगा ही हुआ है, भारत बांग्लादेश भूटान, भारत बांग्लादेश नेपाल। अब इसमें तीन क्यों लिखे सर, एक भी क्यों गायब है भूटान? क्योंकि भूटान ने साइन नहीं किया है, भूटान ने पर्यवेक्षक के रूप में बैठक में भाग लिया, मतलब दूर से देखा, साइन नहीं किया उसने। साइन जिनके हो गए हैं वो है भारत बांग्लादेश नेपाल, ये आपको याद रखना, अभी भूटान ने साइन नहीं किया है, वो पर्यवेक्षक के रूप में बैठा हुआ था, बस इसमें ये ध्यान रखना, ठीक है। और आप समझ गए ना, कनेक्टिविटी, ये सामान आना जाना है अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर कि भाई कहीं रुकावट ना आए, तो वो रुकावट तभी नहीं आती जब ऐसा कोई एग्रीमेंट होता है, तो एग्रीमेंट के तहत ही ये ट्रेन आ जा सकती है, ठीक है दोस्तों। और ये है, आप देख रहे हो, ये 48 एकड़ में ये सोलर पैनल, ये देख रहे हो आप, इतने सारे सोलर जो पैनल है वो तैर रहे हैं 48 एकड़ में। ये क्या है दोस्तों, ये अपने भारत का पहला तैरता हुआ है ना, आपको बता दूं 42 मिलियन यूनिट बिजली ये पैदा करेगा। 150 करोड़ की क्षमता से तमिलनाडु के पार्क में है, तमिलनाडु में एक है थुथुकुडी, थुथुकुडी में वहाँ पर एक क्या कहना चाहिए, बड़ा सा जल, ये आपको दिख रहा होगा जल कुंभी, क्या कहना चाहिए, जल का बड़ा सा भंडारण है यहाँ पे, तो उसी में इन्होंने सोलर पैनल लगा दिया। और ये ध्यान देना कि बासठ एकड़ में फैले एक बहुत बड़ा जलाशय है, बासठ एकड़ में फैला और उसमें 48 एकड़ में तैरता सौर ऊर्जा प्लांट स्थापित कर दिया गया। ये सौर ऊर्जा यानी सोलर प्लांट है, सोलर एनर्जी प्लांट है जो तैर रहा है दोस्तों, तो तैरता हुआ है, ठीक है, आपको ये ध्यान रखना है। और ये भारत का सबसे बड़ा तैरता सौर पार्क है जिसका उद्घाटन तुतीकोरिन में हो चुका है, थुथुकोडी में, थुथुकोडी में, ठीक है, समझ गए दोस्तों। चलिए साहब, और एक और सोलर की बात करें तो कर्नाटक फिर से आ गया। कर्नाटक अभी याद है ना, अभी किस लिए पाँच लाख महिलाओं को वर्क एट होम, है ना, वुमेन एट वर्क करके जो प्रोग्राम चलाया है, और पाँच लाख लोग को दे रहा है, 2026 तक नौकरियां देगा। उसी कर्नाटक बैंक ने, वहाँ के कर्नाटक के बैंक ने सेल्को सोलर के साथ समझौता कर लिया दोस्तों। बैंकिंग अवेयरनेस के लिए फिर से इंपॉर्टेंट है, फिर से रिपीट कर रहा हूँ, एक सन लाइफ इंश्योरेंस वाला याद रखना, भारत कोऑपरेटिव बैंक के साथ समझौता किया उन्होंने, तो वो तो बीमा करेंगे पाँच लाख लोग का। और यहाँ पर कर्नाटक बैंक ने सेल्को के साथ समझौता कर लिया। सेल्को दोस्तों आपको मालूम है ये क्या है दोस्तों, सोलर लाइट प्राइवेट लिमिटेड है, यानी सोलर लाइट देती है ये, ठीक है। अब सोलर लाइट क्या है, ये क्यों कर रहे हैं कर्नाटक बैंक, ये चाहते हैं कि भाई जो हमारी आ, क्या कहना चाहिए वंचित आबादी है कर्नाटक की, गांव वगैरह जो भी है, जहाँ पे लाइट की समस्या है, कुछ नहीं है, लेकिन धूप तो आती है, तो दिन में चार्ज होगा, रात में लाइट देगा, ऐसा वाला मामला है, ठीक है। तो इन सेल्को से इन्होंने किया, सेल्को जो है लाइट बनाता है। तो अब क्या हुआ दोस्तों कि सेल्को से जो लोग लाइट खरीदना चाहते हैं कर्नाटक के, तो उनको जब लोन लेना होगा, है ना, कि वो अगर ये बोल दे कि सेल्को से हम इतना इतने लाइट खरीद रहे हैं तो उसके लिए पैसे लेंगे, तो कर्नाटक सरकार मदद कर रही है। ये मतलब एक तरह समझ जाइए कि कुछ ना कुछ इंसेंटिव दे देगी, है ना, कुछ ना कुछ कवर दे देगी उसका, कुछ ना आधा खुद देगी या जो भी है, समझ गए आप सभी के सभी। और लोन बड़ी आसानी से मिल जाएगा अगर कोई बहुत मात्रा में से करना चाहे, वहाँ पर खोलना चाहे तो। इसीलिए ये सब पार्टनरशिपिंग्स होती हैं।
समझ गया दोस्तों? ठीक है। और एक चीज़ और बची, हमारी जो घरेलू रेटिंग एजेंसी है क्रिसिल, उसने जो है हमारी जीडीपी जो विकास दर है उसका जो ग्रोथ रेट है वो बताया है 7.8 परसेंट, जबकि हमारे आर्थिक सर्वेक्षण में उसको अनुमान किया गया था 8.5 परसेंट, लेकिन हमारी क्रिसिल कह रही है 2022-23 फाइनेंशियल ईयर में जो जीडीपी रहेगी वो 7.8 परसेंट रहेगी। ठीक है, तो ये आर्थिक सर्वेक्षण कहता है 8.5 परसेंट और हमारा क्रिसिल जो भारत रे, रेटिंग एजेंसी है घरेलू की, घरेलू जो है वो कहता है 7.8 परसेंट। ठीक है दोस्तों, तो इसका भी ध्यान रखना है आपको। और इसमें कुछ खास नहीं है, हालांकि ये लाइन जो है ये मैंने इसलिए रखी दोस्तों, एक चीज़ मैं आपको यहाँ पे बताना चाहता हूँ। आप देख सकते हो कि यूक्रेन के ऊपर जो चीज़ चल रही है वो कुछ इस तरह से है। आपको मालूम है, मतलब ये जब मैंने पढ़ा ना न्यूज़ में तो इसलिए मैंने इसको रखा है। ठीक है, मैं आपको इस चीज़ को बताना चाहता था। इसमें इतनी सारी बातें कही गई थी इस आर्टिकल में, मैंने एडिटोरियल में, कि मतलब आप समझ नहीं पाएंगे, मतलब समझ रहे हैं कि भाई ताकत, ताकतवर होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप ताकतवर नहीं बनेंगे तो फिर आप किसी ताकतवर के गुलाम बनेंगे। बात समझ में आ रही है? यूक्रेन के मामले में ऐसा क्यों कहा गया? यूक्रेन ने पश्चिम के दबाव में, है ना, पश्चिम के दबाव में और यूएसए और इन सब के दबाव में कि भाई हम जो है मतलब समझ नहीं बढ़ चढ़ के हीरो बनने की कोशिश में यू, यूक्रेन ने न्यूक्लियर पावर अपने आप में ख़त्म कर ली थी, न्यूक्लियर पावर नहीं था, छोड़ दिया था उन्होंने। ठीक है, कहने का मतलब क्या तो, और यही चीज़ भारत पे भी दबाव बनाई जाती है कि भाई न्यूक्लियर पावर छोड़ दो। हर किसी देश पे हम यही क्यों दबाव बनाते दिखते हैं आपको मालूम है? न्यूक्लियर पावर जब सबके पास, आप जिससे घबराते हो ना, जब वही सबके पास होता है तभी इंसान हमला नहीं करता है। आज अगर यूक्रेन के पास न्यूक्लियर पावर होती जो उसने त्यागी नहीं होती, उसने कहा ना हम नहीं करेंगे, हम निशस्त्रीकरण में विश्वास करते हैं, न्यूक्लियर पावर के ना होने पर विश्वास, उसके ना होना ही सही होता है। इस चक्कर उन्होंने न्यूक्लियर पावर अपने पास नहीं रखे थे, न्यूक्लियर वेपन उनके पास एक भी नहीं थे। और ये चीज़ रशिया को पता थी, सबको पता है, क्योंकि उन्होंने तो घोषित किया था ना। यही वजह है दोस्तों कि आज रशिया बढ़ चढ़ के उसके ऊपर कूद पा रहा है, वरना छोटे छोटे पाकिस्तान या कोई भी बड़ा छोटा छोटा सा छोटा देश उठा लो, उस पर आक्रमण नहीं कर सकते आप। क्यों? क्योंकि हमें मालूम है हर किसी के पास न्यूक्लियर वेपन है। समझ गए आप? न्यूक्लियर वेपन है ही क्या, प्रदूषण है एक तरह से, है ना, एक तरह का प्रदूषण बम है। प्रदूषण जैसे कोरोना एक प्रदूषण है, ठीक है, तो उस तरह से प्रदूषण बम ही है। प्रदूषण होता है जो लंबे समय तक रहता है, बच्चे अपंग पैदा होते हैं, आबादी बड़ी वो हो जाती है। आप समझ पा रहे हैं मेरी बात? तो कहने का मतलब ये है कि ताकतवर बने रहना बहुत ज़रूरी है, है ना। और यही वजह है कि यहाँ पर आपको ये सब देखने को मिल रहा है। रशिया उस पर काबू इसीलिए कर पा रहा है क्योंकि उन्होंने न्यूक्लियर अपने हथियार तैयार दिए थे, वरना ऐसा कुछ करने की ज़रूरत नहीं थी। ठीक है, एक चीज़ ये ध्यान रखनी है। इसीलिए भैया किसी पे भरोसा नहीं करें, ये सारी बातें इस आर्टिकल में लिखी हुई थी, है ना। तो खैर इसको मैंने आपको बता दिया। तो दोस्तों ये थी आज की जानकारी, है ना। उम्मीद करता हूँ आपको सब कुछ अच्छा लगा होगा, ठीक है। काफ़ी सारे इसमें, और ये पीपीटी जो है मैं टेलीग्राम में शेयर कर दूंगा, जैसे मैंने पिछली बार भी शेयर कर दी थी लिंक के साथ, ठीक है। आपको कोई भी डाउट रहे किसी भी करंट अफेयर में कुछ भी, तो आप मुझसे जुड़ सकते हो, आप मुझसे पूछ सकते हो। कोई भी एग्जाम की जानकारी आपको चाहिए तो, तो भी आप मुझसे पूछ सकते हो Discussion WITH Manoj में, चाहे वो इसमें आप कमेंट कर लो, कहीं पे भी कमेंट कर लो। हम दोनों चैनलों के लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, Discussion, Discussion WITH Manoj की भी, और तो उसमें जाकर के देख लेना, है ना। कहीं कोई नोटिफिकेशन समझ में नहीं आया तो आप मुझसे पूछ सकते हो, ठीक है। और कोई आप कोई एग्जाम के बारे में खुद जानकारी चाहते हो तो आप उसमें कमेंट करना, ठीक है। तो हमारा जो जीईसी का जो नंबर है, मोबाइल नंबर, हम आपको उसमें ऐड कर लेंगे, आप उसमें पीडीएफ भी सेंड कर सकते हो और फिर मैं उसे आपको ज़रूर समझा दूंगा, ठीक है दोस्तों। तो आपने जो सुना उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो सुरक्षित रहिए, मास्क पहनिए, है ना, और क्या बोलते हैं, और बहुत कुछ बोलते, सरकार तो बहुत कुछ बोलती है, दो गज की दूरी बनाए रखिए और टीकाकरण ज़रूर करवाइए, ठीक है। तो दोस्तों, और आपको मालूम है कि पांच राज्यों में से चार राज्यों में भाजपा आई चुकी है। योगी आदित्यनाथ जी यूपी में वापस से आई गए हैं, ठीक है। मणिपुर में पहली बार भाजपा की सरकार आई है और यूपी में छत्तीस साल में ऐसा पहली बार हुआ है कि दूसरी बार कोई पार्टी लगातार शासन में बनी रही है ना, भाजपा दूसरी बार आई है, समझ गए दोस्तों। तो ये कहीं ना कहीं विश्वास ही है लगातार जो चल रहा है, ठीक है। और ख़ास तौर पे महिलाओं, क्योंकि मणिपुर में जो है महिलाओं का बहुत सपोर्ट मिला मोदी जी को, क्योंकि महिलाओं के बीच बहुत वो जो है सम्मानित भी हैं, क्योंकि काम भी वैसे कर रहे हैं, ठीक है दोस्तों। आपने भी सुना उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं फिर किसी क्लास में, है ना, और तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए।